तो है लो गाइज कैसे आप लोग आसे गाता ठेके होंगे मैं आपको दोस्ट खेक आना और आप देखने हैं काना इलेक्ट्रोन इजिनियर्स तो फिर जैसे कि आप उसके पर देख पारे होंगे आज मेरे पास सुकाम का सार्क मोडल सुकाम का सार्क मोडल 850 VA का इन्वैटर उपस्तित है तो इसमें फॉल्ट क्या है फॉल्ट इसमें एक छोटा सा फॉल्ट है लेकिन मैं इसमें जो एक सेक्शन बताने जा रहा हूँ आज की वीडियो में आपको इस बोड के उपर चार्जिंग का सेक्शन पुरा बताने वाला हूँ आपका इस बोड के उपर चार्जिंग प्रोडम कहां कहां से आ सकता है और इसका चार्जिंग सेक्शन कहां से क्या है उस सारा चीज इस वीडियो में कवर करने वाले है ठीक है तो फिर इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हैं अगर आप में चैनल पर नीव है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का अपडेट आपके पहुंद तक के दुवारा मिल जाए और आप बहुत यह असाने से मिले वीडियो को देख सकेंगे कि दोस्तों सबसे पहले से च्छोड़ा से फॉल्ट है उसको पहले ठीक करता हूँ उसके बाद मैं इसके चार्जिन सेक्षेन के ऊपर चलेंगे ठीक है अब आ पर देखिया मेरे इसका स्वीडियो को कर लिया हूं देखिये मेरे यहां पर यहां पर और एप ly और सामने देख मेन्स लेड़ ब्लिंक कर रहा है ये वर मैं ओफ सुनी है तो इसमी मेरे आईड़ी का चैuben तो मैं पहले एक विडियो बनाया था इसका उसको कांट था तो इसमें भी एक protection दिया गया था और इसमें भी protection किया है अगर इसको mains connect नहीं मिलेगा PCP में या फिर फिर फीज इसका जो फ्यूज लगा हुआ यहाँ पे इसी फ्यूज वह नहीं मिलेगा तो यह मेरा यही निक्रेट करेगा में से लेटी गलो करेगा और बलिं करेगा और लगातार भीक इसका प्रॉलम है यहां पर फ्यूस जही यह कि इसका जैग लगा हूँ देखिए लगा करता है खाट कर लाहूँ लेकिन यहाँ बताने वाला हूं ऊपर बात करने वाला बोर्ड में चार्जिंग स्रेक्षंट क्या है एं चार्जिंग कैसे करता है आपड गांगे तो चलिए को स्केवां यहाँ पर खोल लेता हूं इस सप्सक्रेश्चव को दिख रहा। लगातर भी सॉंड का ओई जैक से था ठीक है इसको मैं यहां पर कट करके जोड़ दूँगा तो मेरा प्रोलम ठीक हो जाएगा लेकिन यहां पर हमको आज समझना है बैटी सेक्षन के ओपर चलिए इसका चार्जिंग सेक्षन ठीक है यहां पर हमको छोड़ना है तो इसके प्रोसेसर और यहां के बीच में चार्जिंग करने के टाम में कौन-कौन से क्वाम करते हैं और इस सक्षन में क्या-क्या क्वान लगए में इस चिज़को देखते हैं ठीक है तो फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक छोड़ा सा इंफर्मेसन दरना चाहूँगा क्लास से रिलेटेड फ्रेंड्स आप लोग को पताई होगा कि मेरे दुआरा ओल इंडिया क्यक्या काना ट्रेनिंग क्लास चलता है मेरे पास औल इंडिया से लोग ट्रेनिंग ले चुके हैं बहुत सारे लोग मेरे पास बहुत सारे बेच चला दिये गए हैं वो बेच में बहुत सारे लोग ट्रेनिंग ले चुके हैं और जो बच्चे हैं वे ट्रेनिंग ले लें के लिए वो नया नया जो सब्सक्राबर जूड़ रहे हैं अगर आपको ट्रेनिंग लेना चाहते हैं हमसे तो आप हमसे कॉंटेट कर सकते हैं असकीन पर दिये गए नंबर पर आप अपना फूल एड्रेस सेंड करें अगर क्लास में होना है तो अपना फूल एड्रेस सेंड करें अपना नाम और एड्रेस सेंड करें अब बाकी का कराश का रूल साफको वाटसप के थुरू बताए जाएगा वाटसप इस नंबर पर तो अगर आप क्लास से इंट्रस्टिंग है क्लास में जोन होना चाहते हैं अगर आप टेक्निशन बनना चाहते हैं अच्छा टेक्निशन बनना चाहते हैं फिल्ड में अपना नाम बनाना चाहते हैं काम करना चाहते हैं तो क्लास में आप जोन हो सकते हैं बहुत यह अच्छे लुमिनेस के ऊपर बैस करवाय जाएगा तो उसका प्रोसेस और उसका इंफर्मेशन आपको वीडियो के थुरू मिलता रहेगा अप लोग वीडियो से बने रहें जितने सारे बीडियो को देखे सारे अप्रेट आपको मिलता रहे वीडियो पर और चैनल को सब्सक्राइब र इस Microprocessor का Pin No.26 जो है मेरा वह चार्जिंग के लिए Volt Out करता है, कितना Pin No.26 मेरा यहाँ पे Charging Pulse Out करता है तो Pin No.26 कि तरह है इसे आपको काउंडरिंग करना है यह मेरा Threspin का Microprocessor है 14 यहाँ पे हो गया 15, 16, 17, 18, 20, 20, 22, 23, 24, 25, 26 मेरा pin number 26 यहाँ पे है ठीक है तो आप इस ऐसे के pin number 26 पे कितना फोल्ट चेक कर सकते है 200-3 फोल्ट के करीब ठीक है आपका battery जिस साब से charge रहेगा ज्यादा charge रहेगा तो आपका कम फोल्ट आउट करेगा बैटरी डौन रहेगे तो आपका यहाँ पे ज्यादा आउट करेगा जिस साब से आपका battery कम ज्यादा charge होगा उसी साब से यहाँ पे कम ज्यादा बोल्ट आउट करेगा ठीक है तो यह maximum होल्ट कितना आउट कर सकता है 3.3 वोल्ट यह maximum कर सकता है अगर आपका battery printer से डौन हो गया है तो यहाँ पे 3.3 वोल्ट आउट कर सकता है ठीक है तो पिन नमर 26 से जो नहीं वोल्ट आउट करता है चार्जिंग करने के लिए वो पिन नमर 26 से वोल्ट कहाँ पे जाता है देखिए इधर पिन नमर 26 मेरा इधर से मेरा यह हुआ ठीक है देखिए यहाँ से मेरा एक ट्रेक आउट हुआ है यहाँ पे और यहाँ से जो वोल्ट आउट होता है हो सीधा मेरा इस IC का यहाँ पे देखिए यहाँ पे 555 AC लगा हुआ 355 A इस IC के पिन नमर 4 पे इन होता है ठीक MicroTec के अनुसार जिससाब से MicroTec E2 X4 Board के उपर चार्जिंग सेक्षन को डिजाइनिंग किया गया है उसी इस वाले बोड पे भी सुकाम सार्क मोडल के उपर भी डिजाइनिंग किया गया है ठीक है पिन नमर 26 से पल्स आउट होता है उपर पिन नमर 26 से दो वोल्ट आउट कर रहा है तो पिन नमर 4 पे दो वोल्ट आएंगे और ये पिन नमर 3 पर वोल्ट आउट करेगा आधा के वोल्ट के करीब आधा वोल्ट ड्रॉप कर देगा एक वोल्ट के करीब अब ये pin number 3 से 1 volt out करेगा, वो आप देखें आप एक resistance लगा हुआ है, कौन सा resistance लगा हुआ है, location में आपको बता रहा हूं Rp3, आपको charging section में बताते हैं जा रहा हूं हो सकता है, तो आप copy column से लिख लिखेंगे location, Rp35 यहाँ पे resistance लगा हुआ है, इस resistance के थुरू, यहाँ पे जो तो मैं maximum लेक के चल रहां अभी तो मैं मान के चल रहा हूँ, यहां पर दो वॉल्ट है ठीक ह्elles तो वॉल्ट ही आव्ट किया, पाइफे नमर 4 सीरा, अभ यह पिशी बॉल्ट के त्लिभल्ट के स्कोन। अब यह एक बॉल्ट के करीब जो आउट कर रहा है वो सिधा आ रहा है इस रेजिस्टेंस पर आर्पाइटीस पर अब यह कुछ बॉल्ट को ड्रॉप करके सिधा जो दे रहा है वहां पर जो ट्रांजिस्टर है सुचिंग ट्रांजिस्टर टीस चेनल हन्रेट देखिए यहां कितना वोलट मिलेगा इसके बेस पर और पोंट सेंए वाल्ट पॉइंट फटिरी फॉल चार्ज होता जाएगा उसलिक पीषसर बेस फ्लाइगा रहा है वो इस Trister तो आपको इस ट्रांजिस्टर को चेक करना है और चेंद कर देना इसको अगर प्रोबलम मिलती है तो तो आपने देखा है यह पर इसके बेस पर प्रण्ट सेवन वाल्ट के करीब बनेगा किसके थूरू यह 555 अब यह ट्रांजिस्टर जो है आप यह ट्रांजिस्टर है यह ट्रांजिस्टर लेगा एखिकी को सुचिंग करेगा सब्सक्राइट करें इस समया प्रैमिरी राइटक में सब्सक्राइगा सब्सक्राइब रहें आपका बेटरी जिससाब से चार्ज रहेगा तो माल लेज यहाँ पर इसके प्रामरी साइड में पर 8 वल्त बने या फिर 6 वल्त बने बैटरी के रहें है तो इसके से केंडरी साइड में 3 3 वल्त हसाएगा secondary share में 2 winding है primary share में 1 winding है primary share में अगर AC volt बन रहा 6 volt तो secondary share में 3-3 volt बनेगे अब यहाँ पर 3-3 volt AC volt बनेगा ठीक है अब यह AC volt कहीं बनता है यहाँ पर देखें track लगा हुआ है HDR लगा हुआ है इसको one करने के लिए इसके gate को pulse देने के लिए जब तक इसके gate पर pulse नहीं मिलेंगे तब तक यह charging के लिए बहुट आउट नहीं करेगा ठीक है तो अब आपने micro tech के उपर देखा था एक ही track को उज़ किया गया था एक ही HDR को युज किया गया था लेकिन यहाँ पर दो track को यूज किया है दो HDR को यूज किया गया है और यहाँ पर secondary side में दोनो AC volt जो generate होगा वो दोनो AC volt को यह दोनो HDR के लिए यूज मिलीा गया है मतलग एक secondary set का warning एक str को switching करता है जो कि आपका यहां पर लगा हुआ है और दूसरा यहां पर लगा हुआ है जो कि यह secondary set का warning इसको switching करता है इसको switching करता है ठीक है तो AC volt बन करके इस str को switching करता है और यहां पर जो AC volt बनता है यह HDR को switching करता है और दोनों switching होने के बाद मेरा जो AC volt आउट करता है वो देखें यहां पर 125 के tapping पर यहां पर बोल्ट आउट करता है तो friends मैं आपको यहां पर यह भी guide करना चाहूंगा पताना चाहूंगा कि 125 volt लिखाओ यहां पर अ अगर यहां पर 125 से जादा बोल्ट बनेंगे तो maximum आपको यहां पर 125 volt बनना चाहिए एक नेचे फूल बबनता जैईका जैसे जैसे आपका बैटरी फूल चार्ज़ होता जाएगा अगर यहां पर 125 से जादा बोल्ट बनता है तो आपका यह दोनों 다들 मैंसे दोनों को खराभी और सेतालिस और तेटीस उन्हाप एक डावड लगा हुआ है जो कि ज्यादा तर खराप होता है यह डावड डिस सेवन पर MBR 160 MBR 160 यहां पर जो डावड लगा हुआ है अगर इसका रिडिंग सही नहीं आएगा एक खराप हो जाएगा तो भी आपको यहां पर हाई एक चार्जिंग कर सकता है तो दोस्ते आप एक चीज और ध्यान से देख लिजिए अगर आपका हाई एंपर में चार्ज कर रहा है और इसका रिडिंग केतना आँए 60-62 करीब अगर आपको यहां पर रिडिंग सही नहीं आ रहा है या फिर फूल स्वाट आ रहा है तो आपका यह डावड शॉट हो गया उसको चेंज कर देजी फूल स्वाट नहीं होना चाहिए इसका जो रिडिंग आना चाहिए वो 50-500 बोड हूं उसके बाद इसका बॉल्ट भी चेक करके दिखाता हूं ठीक है कि कहां पर कितना बॉल्ट होना चाहिए और यहां पर आपको समझा दिए पिन नमर 26 से लेकर के 125 के टैपिंग तक आपका क्या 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 लगा हुआ है और कहां पर कैसे काम करता है इस तो उस प्रेट में क्या करिएगा उस प्रेट में यहां पर कंट्रोल के लिए यहां पर एक तिन सब्सक्राइब लगा गया है इसका क्या है इसका क्या है इसका काम ओभर लोड और चार्जिंग कंट्रोल दो काम है इसके अंदर अगर आप इसके इंटरनल को समझेगा तो इ दीजिया साइसे को चेंज कर दिजिए है कि ठीक हो भार फिर इसको भी के बाद पर्डिब नहीं ठीक होता है तो यहां पर आज पास में जो रेश्टेंस है इसका बहेलू चेक करें Juice कर इसको करता हूँ तेखिए मैं यहां पर में करता हूँ अब में लगा विप सौंट का वेगर और यहां पर यहां पर नहीं आ रहा को चेक रहा हूं इसके पिन नमर 26 पर देखिए जर्भ यहां पर बैटता जा रहा है क्योंकि मेरा चोटा पैटरी है यह देख सकते हैं 14.2 पर 14.6 पर कर अब कर रहा है तो इसलिए तुरूंद कर रहा है इसलिए यहां पर तुरूंद कर ले रहा है फुल जाएगा तो धिर्रे-धर बैटरी क्लेगे होता जाएगा तो देखिया यही बहुत आपका जो जाएगा वो 500-559 के PIN यहांपे बन रहा है तो जिस साथ से बैटरी का फुल चाज होता जाएगा उसी आपर बहुंत अ करीप आपका है इसके ब्राइस पर भाल सकता है तो दोस्तों यहां पर इस ट्रांश्टर के से बेश्ट बहुत बनने के बाद आगे इस डिती को सुचिंग करता है और यह दोनो थीपैंड दोनों DR.C won oke यहाँपी 125 बॉल्टे चरलजिंगор इर Зीवन की लिए थीक है अब 125 बॉल्ट यहाँपी बॉल्ट उता है उसके बाद यहाँपी बॉल्ट आॉट करवाना है नहीं करवाना है प्लिए 90 वॉॉ dura प्रोसेसर को कौन बताता है तो आपको पीछे दिखाया तो अगर सही डंग से वो नहीं दिखाएगा तीन सब्सक्राइगा तो यह पिन नमर